जब जार्खन में 20 साल की ये लड़की अचानक नदी में दौडने लगी और फिर जचमतकार हुआ उसे देख सबी लोग हैरान हो गए दरसल दोस्तों ये घटना जार्खन के एक छोटी से गाउं में रहने वाली दिव्या की है जिसकी उमर महज 20 साल की है दिव्या बच्पन से ही धर्म-कर्म के कामों को पूरी लगन से करती और उसकी भावना भगवान के प्रती हमेशा से ही अधिकती इतना ही नहीं वे किसी गरीब को देखती तो उसे कभी खाली हाथ जाने नहीं देती और अन्य लोगों की मदद भी करती दिव्या हर साल सर्दी के मौसम में लोगों को पुराने कपड़े दान में देती थी और साथ ही उनको खाने पेने की चीजे भी देती थी बले ही दिव्या के पास कुछ ना हो लेकिन वो हमेशा ही दूसरों की मदद के लिए तत पर रहती थी समय बीटता गया और एक बार चट पूजा का परवाया जिसको दिव्या भी मनाती थी चट पूजा से एक दिन पहले अचानक से मुसलाधार बारिशोना शुरू हो गई इसके बाद अगले दिन जब चट पूजा शुरू ही तो मौसम ठीक ठाक हो गया था और अच्छी खासी दूब भी निकल आई थी आप जानते होंगे कि चट पूजा का परव तीन दिनों तक मनाया जाता है चट पूजा के तीसरे दिन जब दिव्या पास की नदी में चट मैया की पूजा करने पहुची तो वहाँ पर उसके साथ एक ऐसा हादसा गटित हुआ जिसके बाद से दिव्या की पूरी दुनिया ही पलट गई जी हाँ उस तिन मौसम भी काफी बिगडा हुआ था आसमान पर काले बादल चाय हुए थे और बिजली की गड़गडाहट के बीच सभी श्रधालू नदी में चट मैया की पूजा अर्चना कर रहे थे चट पर्व के दरान नदी में लोगों की भीड अधिक थी जिस कारण नदी में धखका मुक्की का महौल बना हुआ था वहीं लोगों की सुरक्षा के लिए सुरक्षा दलो को तैनाद भी किया गया था ऐसे में दिव्या भी छट मैया को जलर पित करने के लिए नदी में खड़ी हुई देखते ही देखते वो नदी के बीचों बीच पहुँच कर पूचा करने के लिए खड़ी हो गई अचानक से तेज बारिश हुई और नदी के पानी का बहाव तेज हो गया जिससे दिव्या बहते हुए दूर किसी जगह पहुँच गई दिव्या को तैरना नहीं आता था दोस्तों जिसकी वज़े से वो नदी के बहाव में बहती हुई कहीं दूर चली गई और धीरे धीरे नदी के अंदर समाने लगी तब ही दिव्या को लगा कि वो अब नहीं बचेगी उसकी मौत अब निश्चित है लेकिन फिर भी वो मन में मा दुर्गा का नाम जपने लगी और उनसे कहने लगी कि हे मा मेरे प्रहन बख्ष दो कुछी देर में दिव्या को पानी के उपर एक चोटी सी लड़की दिखाई दी जिसने अपना हाथ दिव्या को बचाने के लिए आगे बढ़ाया हुआ था काफी देर तक नदी के पानी में रहने से दिव्या की आखे बंद होने लगी उसने अपना हाथ उस लड़की के हाथों में दे दिया फिर उस लड़की ने दिव्या को पानी से बाहर निकाला और नदी किनारे छोड़ दिया इसके बाद कुछ देर में उस नदी के किनारे गाउं के कुछ लोग वहाँ आए और दिव्या को किनारे पर पड़ा देखकर शोर मचाने लगे देखते ही देखते वहाँ पर भीड़ी कठी हो गई और दिव्या को भी होशा गया गाउवालों के पूछने पर दिव्या ने अपना नाम पता बताते हुए सारी घटना बताई कि कैसे वो छट पूजा के दौरान पानी में बहते हुए यहां तक पहुँच गई और किसी लड़की ने उसको पानी से बाहर निकाल कर उसकी जान बचाई है लेकिन गाउवालों ने बताया कि तुम अकेली ही थी अब वो लड़की कहा है काफी सोचने के बाद दिव्या को समझाया कि वो कोई और नहीं थी स्वयम मा दुर्गा ने एक बच्ची के रूप में आकर उसकी जान बचाई है और माता यहां से अब जा चुकी है कुछ देर बाद दिव्या के घरवालों को इस घटना के बारे में पुली स्वारा सुचित किया गया और फिर दिव्या खुशी खुशी अपने घर लट गई तो दोस्तो अगर आपको भी मा का यह चमतकार अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक शरूर कीजिए ऐसी ही घटनाई देखने और सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसी वीडियो के अपडेट मिलती रहे मिलेंगे अगली वीडियो में नई सची घटना के साथ तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद